जम्मू के किश्टुवाड में आतंक्यों के घिले होने की बड़ी खबर सामने आ रही है जानकारी के मुताबिक जम्मू कश्मीर में भारती सुरक्षबलों ने इस समय पाकिस्तान के 3-4 आतंक्यों को घेर लिया है 24 घंटे के करीब वक्त पहुँचने वाला है और मुट भेड लगातार जारी है भारती सेना तकरीबन 24 घंटों से किश्टुवाड में भारी तैनाती के साथ आतंक्यों को घेर चुकी है आतंकी चारों तरव से घिरे हुए है 24 घंटे से गोली बारी रुक रुक कर हो रही है लेकिन किश्टुवाड में आतंक्यों को निकलने की जगा अब तक सेना ने दी नहीं है सेना ने ये पक्का किया है कि पूरे किश्टुवाड में इस समय जहां ये आतंकी मौझूद है उसे पूरी तरीके से कवर कर लिया जाए काडर लगाकर सर्च अभ्यान जारी है और सुरक्षा घेरा इतना पक्का और सक्थ है कि आतंकी इस घेरे के बाहर नहीं जा सकते यानि आज तीन से चार आतंकीों का मरना तै है पाकिस्तान के वो आतंकी जो जम्मू को दहलाने की साजिश रचने के लिए इस समय जम्मू कश्मीर में मौझूद है उनमें तीन से चार पालतू आतंकी पकड़े गए है इस समय भारते सुरक्षबलों ने कड़ा पहरा लगा कर आतंकीों को चारो तरख से घेर लिया है 24 घंटे हो गए है अब आतंकीों के लिए इस घेरे में जादा देर तक रुख पाना मुश्किल हो रहा है जम्मू कश्मीर के किश्टुवार जिले के चैट्रू इलाके में आतंकी और सुरक्षबलों के मीट ये मुटभेड शुरू हुई जानकारी के मुताबिक इलाके में तीन से चार आतंकी छिपे होने की खबर भारते सुरक्षबलों को पहले ही लग गई थी पुलिस ने इसे लेकर बताया था कि आतंक्वादियों की मौजूदगी के बारे में उन्हें खूप्यत जानकारी मिली थी जिसके बाद किश्तुवार जिले के गुरी नाल गाउं के उपरी इलाके धन्नाधार वन छेत्र के पास सुरक्षबलों का सईुक तलाशी अभ्यान चला सेना के जवान और जम्मो कश्मीर पुलिस मिलक और आपरेशन के लिए पहुँच चुकी थी और इस समय तक आतंकियों को ये पता चल गया था कि सेना उनके पीछे है आतंकियों ने सेना पर घात लगा कर हमला करने की कोशिश ही जैसे ही सेना को अपने पास आते देखा उन्होंने पारिंग करनी शुरू कर दी जवाबी हमले में भारतिय सुरक्षाबलों ने मूँ तोड जवाब दिया और धीरे धीरे आतंकियों को ऐसा घेरा कि आप उनके पास भागने का कोई मौका नहीं बचा है ये आतंकी सिर्फ गोली बारी करके खुद को बचाने की और भागने की कोशिश कर रहे है लेकिन पहरा इतना सक्त और कड़ा है कि वो निकल नहीं पा रहे किस्तुवाड में मुढभेड फेड से शुरू हो चुकी है और इस बार इन चारों आतंकियों का मरना तै माना जा रहा है पता दे इससे पहले रियासी जिले के चसाना इलाके में भी बड़े पैमाने पर तलाशी अभ्यान चलाया गया था आतंकियों और सुरक्षबलों के बीच गोली बारी की खबर भी सामने आई वहां तलाशी अभ्यान अब भी जारी है बता दे आतंकियों की मौझूदगी को देखते हुए इस समय सुरक्षबल सर्च भ्यान चला रही है खूफी एजनसी लगातार अलर्ट जारी कर जानकारियां दे रही है जिसके बाद ऑपरेशन चलाय जा रहे है ब्यूरर रिपोर्ट भारत तक झाल जारी को भारत तक जारी है